बच्चों, आज हम पढ़ेंगे टेलीफोन और मोबाइल फ़ोन के बारे में। ओके, आज हम टेलीफोन और मोबाइल फ़ोन के बारे में पढ़ेंगे। देखो, the telephone was invented by Alexander Graham Bell in 1876। बच्चों, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। टेलीफोन किसने इन्वेंटेड किए थे? Alexander Bell. कब? 1876 में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल टेलीफोन को आविष्कार किए थे, मतलब इन्वेंटेड किए थे। Okay, it made person to person speech possible. इसके वजह से एक पर्सन से दूसरे पर्सन बात कर पाए फ़ोन से, टेलीफोन से। पहले तो चिट्ठी से बात करते थे, जब टेलीफोन आया उसके बाद क्या किए, एक पर्सन से दूसरे पर्सन आराम से बात कर पाए। We can now talk to person in any part of the world over in the telephone. उसके बाद बच्चों क्या हुआ, वर्ल्ड के जो जो भी पार्ट में कोई पर्सन है और किसी अलग पार्ट से दूसरे पर्सन आराम से बात कर पाते हैं, है कि नहीं। 200 किलोमीटर 400 किलोमीटर दूर का पर्सन से हम बात कर पाते हैं। Wire phone are today call landline. Wire phone, wire phone को क्या कहते हैं? लैंडलाइन कहते हैं। ओके, और वायरलेस फ़ोन को कहते हैं मोबाइल फ़ोन। बच्चों, जो फ़ोन में वायर फ़ोन को क्या कहते हैं? लैंडलाइन कहते हैं। पहले वायर फ़ोन था, अभी वायरलेस फ़ोन आया है। पहले वायर फ़ोन था, ओके, उसको लैंडलाइन कहते हैं। पहले लैंडलाइन फ़ोन था, अभी क्या हुआ है, अभी मोबाइल फ़ोन वायरलेस फ़ोन आया है। ओके, वायरलेस फ़ोन मतलब मोबाइल फ़ोन। उस देखो अभी पढ़ेंगे हम मोबाइल फ़ोन के बारे में। देखो ये मोबाइल, सबके पास मोबाइल फ़ोन होता है। Mobile phone are a popular means of direct communication. Mobile phone एक पॉपुलर कम्युनिकेशन है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन है। Okay, they are small handy device. ये बहुत छोटा होता है, मतलब टेलीफोन उतना बड़ा नहीं होता, थोड़ा छोटा है जो हाथ में अच्छे से फिट होता है। ओके, उसको हम इजीली कैरी कर पाते हैं। S M S, short message service, उधर से हम एस एम एस भी भेज पाते हैं। लेकिन टेलीफोन से क्या होता था बच्चों, लैंडलाइन से हम किसी को एस एम एस नहीं भेज पाते हैं। ओके, लेकिन ये मोबाइल फ़ोन से आराम से हम किसी के साथ चैटिंग कर पाते हैं, एस एम एस भेज पाते हैं, हाँ कि नहीं। एस एम एस का फुल फॉर्म क्या होता है? Short message service. Okay, it's a popular modern way sending message through mobile phone. हम मोबाइल फ़ोन से एस एम एस सेंड कर पाते हैं, भेज पाते हैं। ओके, और किसी का मैसेज आया तो हम पढ़ पाते हैं, लेकिन टेलीफोन में ये सारा सुविधा नहीं था। Mobile phone are also use to send and receive text message, picture and document. Mobile phone को और किसके लिए यूज करते हैं? पिक्चर सेंड करने के लिए, डॉक्यूमेंट सेंड करने के लिए, ओके, मैसेज रिसीव करने के लिए, बहुत सारे कामों के लिए मोबाइल को यूज कर रहे हैं। वीडियो देखने के लिए, गाना सुनने के लिए, फोटो खींचने के लिए, हाँ कि नहीं।
It can also be connect to the internet. ये मोबाइल फ़ोन बच्चों इंटरनेट से कनेक्ट होता है, लेकिन लैंडलाइन फ़ोन किसी का नहीं, लैंडलाइन फ़ोन से कुछ नहीं होता, सिर्फ बात कर पाते थे। लेकिन मोबाइल फ़ोन से हम बहुत सारा काम कर पाते हैं। ये इंटरनेट से भी कनेक्ट होता है। ओके, इधर हम गेम, बहुत सारे गेम भी खेल पाते हैं, वीडियो भी देख पाते हैं, गाना भी सुन पाते हैं। ओके।